नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Studyindia पर। मैं हूं अंबुज कुमार। दोस्तों, I मीन्स मैं, ठीक है, आज इसके बारे में जानेंगे। बहुत कंफ्यूजन होती है कि ये Singular है कि plural है, इसका यूज़ कैसे करें, इसके साथ Helping verb कौन सी लगाएं, Singular लगाएं कि plural लगाएं। कभी Singular लगता है, कभी plural लगता है, कभी अलग से लग जाता है, है ना। तो आई की जितनी भी समस्याएं हैं, चाहे आप नॉर्मल यूज़ में सीखना चाहते हो या फिर आपको किसी भी लेवल का कंपटीशन देना है, है ना, किसी भी लेवल का, वो एसएससी का एमटीएस हो या फिर आईएएस का प्रीलिम्स हो, है ना, आपको कहीं भी एग्ज़ाम देना है तो आई से रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं, जितनी भी बातें हैं, वो सब मैं आपको बता देता हूँ जो इम्पोर्टेंट है यहाँ पे। ओके, तो देखिए, आई ये प्रोनाउन का फर्स्ट पर्सन Singular प्रोनाउन है, सब्जेक्टिव केस है ये। ओके, आई जो है वो प्रोनाउन में फर्स्ट पर्सन Singular प्रोनाउन है। ओके, ये हमेशा काम Singular का ही करता है। एक बात ध्यान रखिए, आई का मतलब हमेशा मैं होता है, एक ही व्यक्ति के लिए यूज़ किया जाएगा, मीन्स इसका काम हमेशा Singular का ही रहेगा, है ना। और वर्ब इसके साथ कभी Singular लगती है, कभी plural लगती है। ऐसा कैसे होता है? और कभी अलग से कोई वर्ब आ जाती है इसके लिए, ठीक। तो आप इसको ऐसे समझेंगे, एक छोटी सी कहानी है ना। आप देखेंगे कि घर में अगर तीन चार बच्चे हैं तो एक आध उसमें बहुत बदमाश होते हैं, है ना। सबके लिए आप एक एक टॉफ़ी लाए, सिंगल टॉफ़ी लाए, Singular टॉफ़ी लाए, वो कहेगा नहीं हमको दो चाहिए, है ना, हमको दो चाहिए। मीन्स काम तो वो एक ही का कर रहा है, है तो अकेला, लेकिन टॉफ़ी उसको कितनी चाहिए, दो चाहिए, ठीक। तो ये क्या है, काम हमेशा Singular का करता है। टॉफ़ी कभी अच्छा, कभी आपके पास दो है तो आपने दे दिया, ठीक, लेकिन कभी नहीं है तो भाई एक ही से काम चल जाता है। तो कभी Singular भी ले लेता है और कभी plural भी ले लेता है। और कभी कभी क्या होता है, अगर आप बच्चे से पूछ लें कि भाई मैं मार्केट जा रहा हूँ, तुमको क्या चाहिए, तो सारे बच्चे किसी और टॉफ़ी की डिमांड करेंगे, ये अपना अलग से मांगेगा कि हमको ये वाला चाहिए, हमको बिस्किट चाहिए, हमको टॉफ़ी नहीं चाहिए, मीन्स बाकियों से अलग चाहिए, है ना। तो आई वो बदमाश बच्चा है जो काम हमेशा एक का करता है, लेकिन मेहनताना कभी Singular, कभी plural और कभी अलग लेता है, बाकियों से अलग ले लेता है, है ना। तो इस कहानी को आप याद रखेंगे, बहुत ही आसानी से आपको समझ में आएगा, है ना। तो आगे देखते हैं, आई काम हमेशा Singular का ही करता है, वर्ब कभी Singular कभी plural लेता है। कैसे लेता है? कभी कभी अलग ले लेता है। कैसे है देखते हैं। प्रेजेंट कंटिन्यूअस की अगर हम बात करें तो वहाँ पे एम लगता है, जबकि एम Helping verb जो है वो किसी भी सब्जेक्ट के लिए नहीं यूज़ होता है, है ना, ये सिर्फ आई के लिए, तो ये अलग वाली व्यवस्था है। आगे देखिए, पास्ट कंटिन्यूअस में हम आई के लिए क्या लगाते हैं, वॉज, जबकि वॉज Singular के लिए लगता है। यहाँ Singular टॉफी से ही मान गया, है ना।
फ्यूचर में फिर इसके लिए अलग से व्यवस्था चाहिए, फ्यूचर में फिर इसके लिए अलग व्यवस्था चाहिए, मीन्स हमेशा इसको सेल दिया जाता है। आगे है अन्य सभी जगह पर प्लूरल वर्ब लगती है, मीन्स इन तीनों प्रेजेंट कंटिन्यूअस, पास्ट कंटिन्यूअस और फ्यूचर के अलावा हर जगह ये प्लूरल वर्ब लेता है, मीन्स प्लूरल की तरह व्यवहार करता है, काम नहीं करता, काम हमेशा Singular का करता है, है ना। नेक्स्ट है, अब देखिए इसको डिटेल में देखते हैं एग्जाम्पल के माध्यम से अलग-अलग टेंसेज में कैसे यूज होता है। तो देखिए पहले हमने लिया है प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस। देखिए प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में हमने एक सेंटेंस लिखा आई गो टू स्कूल। अब गो यहाँ पे देखिए कोई एस I S नहीं लगा है, ऐसा किसके साथ होता है, प्लूरल के साथ होता है, मीन्स I यहाँ पे प्लूरल की तरह व्यवहार कर रहा है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस, ठीक है। देखिए प्रेजेंट कंटिन्यूअस में इसके लिए अलग से Helping verb आया, आया ना एम। नेक्स्ट हमने लिया है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस। अब देखिए यहाँ पे ये प्लूरल वर्ब ले रहा है, I have completed my homework. Have क्या है, ये प्लूरल Helping verb ले रहा है यहाँ पे। नेक्स्ट है <clears throat> प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस, यहाँ पे भी ये प्लूरल की तरह व्यवहार करेगा और हैव Helping verb लेगा, ठीक है दोस्तों। तो देखिए ये जो प्रेजेंट टेंस में था इसने कैसे अलग-अलग यूज़ किया, जो मैंने पहले आपको बताया था कि तीन जगह इसके लिए इम्पॉर्टेंट है, बाकी आप हर जगह इसको नॉर्मल वे में प्लूरल Helping verb की तरह यूज़ करेंगे इसको, इसके साथ। नेक्स्ट है हमारा पास्ट। देखिए पास्ट टेंस में क्या है, पहला सेंटेंस हमने लिया I went to school. आप जानते हैं पास्ट इंडेफिनिट में हमेशा वर्ब की सेकंड फॉर्म का यूज़ किया जाता है। अगर इसका नेगेटिव या इंट्रोगेटिव होगा तो भी डिड लगता है, वहाँ भी Singular plural का कोई मतलब नहीं होता है। तो यहाँ सब्जेक्ट कुछ भी हो हमेशा वर्ब की सेकंड फॉर्म लगेगी। नेक्स्ट है पास्ट कंटिन्यूअस टेंस, यहाँ भी आप देख रहे हैं वॉज लगा है इसके साथ, Singular वर्ब यहाँ एक में ही मान गया है। नेक्स्ट है आई, देखिए I was going to school means was से ही इसका काम हो गया। नेक्स्ट है पास्ट परफेक्ट टेंस जिसमें हैड लगता है। अब यहाँ सब्जेक्ट Singular हो या plural हो उसके साथ हैड ही लगाया जाता है, तो यहाँ पे इसका कोई मतलब नहीं है। नेक्स्ट है past perfect continuous tense had. देखिए I had been living in Delhi since 1997। तो यहाँ भी क्या है, पास्ट में, में कंटिन्यूअस के अलावा किसी में भी Singular plural का कोई मतलब नहीं होता है, ठीक। नेक्स्ट देखिए फ्यूचर टेंस। फ्यूचर टेंस में इसके लिए अलग से व्यवस्था की गई है, मीन्स इसके साथ सेल का यूज़ किया जाता है, आई और वी के साथ सेल लगता है। तो I shall go to school, future continuous tense की बात करें तो I shall be going to school. Future perfect tense की बात करें तो shall have, I shall have completed my homework by two P M. Next है future perfect continuous tense shall have been, I shall have been living in Delhi for seven years. तो आपने देखा कि किस तरह से आई को अलग अलग टेंसेज में यूज़ किया जाता है। एक बार फिर से मैं आपको बता दूं कि आई जो है वो काम हमेशा Singular का करता है, वर्ब कभी Singular कभी plural लेता है। ध्यान रखिए, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस में एम लगाया जाता है, इसके लिए अलग व्यवस्था है। पास्ट कॉन्टिन्यूस में इसके साथ वॉज लगाया जाता है। फ्यूचर में, पूरे फ्यूचर में इंडेफिनिट से लेकर परफेक्ट कॉन्टिन्यूस तक शैल का यूज़ किया जाता है, ठीक है। और बाकी जगह इसको plural वर्ब दिया जाता है। तो आई, मुझे मेरे ख्याल से आप लोग आई पूरी तरह से समझ लिए हैं। अगर फिर भी नहीं समझ में आया है तो आप कमेंट बॉक्स में मुझसे क्वेश्चन कर सकते हैं, मैं आपको जवाब दूंगा। ओके, कमेंट बॉक्स में आप अपने क्वेरीज को लिखें और कोशिश करिए कि इसको दो से तीन बार ध्यान से सुनें, आपको समझ में ज़रूर आ जाएगा। तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करिए चैनल को। साथ में वो बेल जो घंटा है उसको भी हिला दें। बहुत बहुत धन्यवाद।